हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से मेरे YouTube channel the English diary पर और मैं हूं आपका दोस्त विजय। आप लोगों की डिमांड पे यूनिट सेवन लेके आए हैं और आज उसका पहला टॉपिक है ISMAT CHUGHTAI के बारे में और इसके बाद हम आगे वन बाय वन सारे टॉपिक्स को पढ़ेंगे। अभी वैसे हम आपको प्रोज सेक्शन करा रहे थे, लेकिन काफ़ी लोगों ने कहा कि यूनिट सेवन को पहले कराएं, तो उसी तरह से हमारी कोशिश है कि यूनिट सेवन जो आपकी है उससे रिलेटेड इन टॉपिक्स को कराया जाए। तो आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे ISMAT CHUGHTAI के बारे में और इंपॉर्टेंट फैक्ट्स के साथ। और ये ज़रूर कहूँगा कि चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ ही साथ अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। मैं खास तौर पर कह रहा हूँ, अगर आपको वीडियो पसंद आए तभी आप लाइक कीजिएगा और कमेंट कीजिएगा। तो देखिए यहाँ पर जो बर्थ है ट्वेंटी फर्स्ट अगस्त नाइनटीन फिफ्टीन, यानी ये इनका बर्थ डेट है ट्वेंटी फर्स्ट अगस्त नाइनटीन फिफ्टीन और डेथ जो इनकी हुई थी ट्वेंटी फोर अक्टूबर नाइनटीन नाइन्टी वन। एक चीज़ मैं आपको बताऊँगा, यूके ट्रिपल एस सी जो है फर्स्ट टाइम ISMAT CHUGHTAI को जो है सिलेबस में रखा हुआ है, तो आप इनके बारे में बेसिक इन्फॉर्मेशन भी याद रखें क्योंकि कुछ भी पूछा जा सकता है, छोटी मोटी चीज़ें, ठीक है। अगर आप ज़्यादा डीप ना भी जाएँ तो आपको नॉर्मली इनके बारे में बेसिक इन्फॉर्मेशन सारी पता रहनी चाहिए, जो मैंने इस वीडियो में कवर करने की पूरी कोशिश की है। तो आपको डेट ऑफ बर्थ याद रखनी इनकी, twenty one August nineteen fifteen, twenty four October nineteen ninety one. She was an Indian Urdu novelist, ये एक इंडियन उर्दू नॉवलिस्ट हैं, शॉर्ट स्टोरी राइटर थी, लिबरल ह्यूमनिस्ट थी एंड फिल्म मेकर। ये तीन चीज़ें आपको याद रखनी है, ठीक है। लिबरल ह्यूमनिस्ट, फिल्म मेकर, यानी फिल्म मेकिंग में भी इन्होंने हाथ आजमाया था, जो अभी हम नीचे आपको पढ़ाएंगे, आपको पता चलेगा, ठीक है। आगे देखिए, she wrote extensively on themes of including, और इनकी जो राइटिंग की थीम रहती है वो रहती है फीमेल सेक्सुअलिटी के बारे में, फेमिनिटी के बारे में, मिडिल क्लास जेनिटलिटी के बारे में, क्लास कॉन्फ्लिक्ट के बारे में, often from a Marxist perspective जो है आपका इनकी राइटिंग में आप देख पाएंगे। तो नॉर्मली जो, अ, क्लास कॉन्फ्लिक्ट या मिडिल क्लास जेनिटलिटी है, इससे रिलेटेड जो आपके सिलेबस में एक इनका वर्क दिया हुआ है कल्लू, इसके बारे में भी हम आपको पढ़ाएंगे, ठीक है। तो नॉर्मली आपको याद रखनी है कि ये इनकी थीम्स रहती हैं। आगे देखिए, Chughtai established herself as a significant voice in the Urdu literature of twentieth century. इन्होंने अपने आप को एस्टैब्लिश किया एक महत्वपूर्ण आवाज़ के रूप में उर्दू लिटरेचर में, वो भी कब, ट्वेंटिथ सेंचुरी में, यानी बीसवीं शताब्दी में। 1976 was awarded the Padma Shri by government of India, और 1976 में इनको पद्मश्री अवार्ड भी दिया गया। ये आप खासा याद रखेंगे, 1976। Ismat Chughtai was born on twenty first August nineteen fifteen in Badaun. इनका जन्म हुआ था बदायूं में, जो कि उत्तर प्रदेश में पड़ता है, ठीक है। ये लोकेशन आपको याद रखनी है।
Chughtai received her primary education at the women's college at the Aligarh Muslim Muslim University. तो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के पास जो वुमेंस कॉलेज पड़ता है वहाँ से इन्होंने अपनी प्राइमरी एजुकेशन ली थी। Graduated from Isabella Thoburn College with a bachelor of arts degree nineteen forties. और इजाबेला थॉर्बन कॉलेज से इन्होंने जो है बैचलर की डिग्री ली थी 1940 में। Chughtai wrote a drama entitled, इन्होंने एक ड्रामा लिखा था जिसका नाम था Fasadi the trouble maker for the Urdu magazine Saqi. और ये इन्होंने किसके लिए लिखा था? उर्दू की मैगजीन थी शाकी। और ये कौन से ईयर में जो है लिखा था? वो था year 1939, which was her first published work. और ये इनका सबसे पहला पब्लिश्ड वर्क है। तो याद रखिएगा फसादी द ट्रबल मेकर 1939। आप इसको इस तरह से भी याद रख सकते हैं कि जो ट्रबल मेकर रहते हैं हम अपनी लाइफ में, वो 19 ईयर से 39 ईयर तक रहते हैं। काफ़ी संघर्ष रहता है, काफ़ी सारे ट्रबल खुद के लिए भी हम ऐसे क्रिएट कर लेते हैं कई बार गलत डिसीजन लेके, ठीक है। तो 1939 आपको याद रखना है। अब देखिए और कुछ वर्क है, some of her early works included. एक इनका अर्ली वर्क है बचपन, चाइल्डहुड, ये एक ऑटोबायोग्राफिकल पीस है, ठीक है। Kafir, infidel, her first short story, ये भी आपको याद रखना है, फर्स्ट है इनका काफिर। बचपन जो है ये एक ऑटोबायोग्राफिकल है। उसके बाद ढीठ यानी स्टबर्न, इनकी एकमात्र जो है सॉलिक्यू है, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। तो तीन वर्क आपको खासे याद रखने हैं जो इनके अर्ली वर्क है, बचपन, काफिर और ढीठ। चुगताई's फर्स्ट नोवेला ज़िद्दी, इनकी पहली नोवेला जो है वो ज़िद्दी है, which she had written on her early twenties. अपने अर्ली ट्वेंटीज़ में इन्होंने लिखा था और ये फर्स्ट पब्लिश हुआ था nineteen twenty one, sorry forty one में, ठीक है। ज़िद्दी ये इनका फर्स्ट नोवेला था, याद रखिएगा। Chughtai garnered with widespread attention for her short story Lihaaf the Quilt. इनकी एक शॉर्ट स्टोरी थी लिहाफ द क्विल्ट, जिसको इंग्लिश में कहेंगे, इसने खासा लोगों का ध्यान अपनी तरफ आकर्षित किया था, ठीक है। इनका इंपॉर्टेंट वर्क है लिहाफ, याद रखिएगा। वर्क्स आपको याद रखने हैं क्योंकि वर्क से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। विच अपीयर्ड इन 1942 इस इशू ऑफ अदाब लतीफ़, और ये जो है अदाब लतीफ़ के अंक में, ठीक है, 1942 में जो है पब्लिश हुआ था, अपेयर्ड हुआ था। लाहौर बेस्ड लिटरेरी जर्नल, और जो ये अदाब लतीफ़ है ये एक लाहौर बेस्ड लिटरेरी जर्नल है जिसमें इनका ये जो लिहाफ है शॉर्ट स्टोरी ये अपेयर हुआ था, ठीक है, ये आपको याद रखना है। इसको भी आप हल्का सा ध्यान में रख सकते हैं कि इसमें जो है एक र्यूमर, एक बेगम का जो है उनकी मालिश करने वाले के साथ कुछ अफेयर के बारे में र्यूमर फैल गए थे, इस तरह की स्टोरी है। एक chronicle the sexual awakening of Begum, Begum Jaan की जो सेक्सुअल डिज़ायर है उसके ओपन होने की कहानी है। Following her unhappy marriage with Nawab, Nawab के साथ उनकी नाखुश जो शादीशुदा ज़िंदगी चल रही थी, तो उनके बारे में जो है स्टोरी बनी हुई है जो ये ऊपर हम पढ़ रहे हैं लिहाफ, ठीक है।
नेक्स्ट पॉइंट है चुगतई कासी ऑटोबायोग्राफिकल नोवेल टेढ़ी लकीर। उसके बाद इनका एक ऑटोबायोग्राफिकल नोवेल आया जिस, जिसका नाम है टेढ़ी लकीर, द क्रुक्ड लाइन, और ये रिलीज़ हुआ था 1943 में, ठीक है, क्रुक्ड लाइन 1943 में। तो आप ये मान के चलना कि 43 साल की एज में हमारी लकीरें टेढ़ी हो जाती हैं। टेढ़ी हो जाने का मतलब आप लगभग जीवन के सारे संघर्ष जो आप हैं लगभग कर चुके हैं, तो, तो जितनी सीधी सादी लकीरें हैं वो सारी टेढ़ी हो जाती है। ऐसे करके आप इसको याद करने की कोशिश करना। She began writing script in the late nineteen forties, और इन्होंने उसके बाद स्क्रिप्ट लिखना शुरू कर दिया था नाइनटीन फोर्टीज़ के टाइम, ठीक है। स्क्रिप्ट लिखना मतलब फिल्मों के लिए कहानियाँ लिखना, किससे लिखना। Made her debut as a screen writer for Latif's drama film Ziddi. उसके बाद इन्होंने स्क्रीन राइटिंग की थी लतीफ़ जी की एक जो ड्रामा फिल्म ज़िद्दी है उसके लिए, ठीक है। ज़िद्दी फिल्म के लिए इन्होंने स्क्रीन राइटिंग की थी और इनका डेब्यू फिल्म भी थी, ये आपको याद रखनी है, ठीक है। ज़िद्दी स्टारिंग कामिनी कौशल जो है इसमें स्टार थी इस फिल्म में, ज़िद्दी फिल्म में, ठीक है, ये आपको याद रखना है। इन दो तीन लोगों के आप खासे जो है नाम याद रखिएगा। तो ये जो लोग हैं जैसे कामिनी कौशल, प्राण जी इसमें थे, देवानंद, ये जो है मेजर रोल कर रहे थे इस फिल्म में, ठीक है, ये आपको याद रखना है। तो डेब्यू फिल्म जो है इनकी ज़िद्दी है, जिसमें उन्होंने एज ए स्क्रीन राइटर काम किया था। Ziddi become one of the biggest commercial successes of 1948। तो बिगेस्ट कमर्शियल फिल्म रही थी, ये सफल फिल्म रही थी 1948 में, याद रखिएगा इस ईयर को, ठीक है। She then wrote the dialogue and screenplay for the 1950 romance drama film Aarzoo. उसके बाद जो है इनका जो है ये वाला काम चल गया था। फिर इन्होंने डायलॉग और स्क्रीन प्ले लिखा। 1950 में एक फिल्म आई थी जो कि ड्रामा फिल्म थी आरज़ू, उसके लिए, और इसके जो स्टार थे वो कौशल जी और दिलीप कुमार थे, ठीक है, उस वक्त काफ़ी फेमस चल रहे थे। आगे देखिए, Her first project as a film maker was the 1958 drama film Sone Ki Chidiya, और इन्होंने उसके बाद फिल्म मेकिंग में भी हाथ आजमाया, जो कि 1958 में एक फिल्म आई थी इनकी सोने की चिड़िया, ठीक है। इसे इन्होंने लिखा भी था और को प्रोड्यूस भी किया था। तो यानी पहले इन्होंने लिखना स्टार्ट किया स्क्रीन राइटिंग, फिर उसके बाद डायलॉग वगैरह लिखने लगे, फिर फाइनली फिल्म मेकर भी बन गए, ठीक है। Her fourth collection of short story Chhui Mui, इनका जो चौथा कलेक्शन है शॉर्ट स्टोरी का उसका नाम है छुई मुई, ठीक है। Touch me not was released in 1952। इसको इस तरह से याद रखना इसका ईयर कि छुई मुई हो जाते हैं बावन साल की एज में, मतलब जब टच करता है कोई तो एकदम से इरिटेशन होती है, मतलब थोड़ा बुढ़ापा आने लग जाता है, तो इस तरह से आप याद रखिएगा छुई मुई, ठीक है। इनका फोर्थ कलेक्शन है शॉर्ट स्टोरी का।
नेक्स्ट पॉइंट है beginning in the nineteen sixties Chughtai wrote a total of eight novels. तो इन्होंने लगभग 1960 तक टोटल एट नोवेल्स लिख दिए थे। The first of which was Masoom, और जो पहला था इसमें वो मासूम था, द इनोसेंट गर्ल, और ये पब्लिश हुआ था 1962 में। The novel delves in the theme of sexual exploitation and social and economical injustice, और इसमें सेक्सुअल एक्सप्लॉयटेशन के बारे में दिखाया हुआ था और सोशल एंड इकोनॉमिक जो इनजस्टिस है उसके बारे में जो है इस, आ, इस नोवेल में चीज़ों को लिखा हुआ था, ठीक है। हर नेक्स्ट वर्क 1966 नोवेला, उसके बाद 1966 में इनका नोवेला आया जिसका नाम था सौदाई या ऑब्सेशन जिसको कह सकते हैं, was based on the screenplay of 1951 film Buzdil. 1951 film Buzdil एक मूवी थी, उसकी स्क्रीन प्ले जो था सेम वैसी ही स्टोरी थी इस सौदाई की, ठीक है, जो कि नोवेला आया था 1966 में। आगे देखिए, Chughtai received significant praise for her fifth novel Dil Ki Duniya. उसके बाद इनको जो सबसे ज़्यादा सिग्निफिकेंट प्रेस किया गया था वो नोवेल थी इनकी दिल की दुनिया, द हार्ट ब्रेक्स फ्री। अब ये सारे जो इनकी <clears throat> दिल की दुनिया वाला ये वर्क है इसके बारे में नीचे दिया हुआ है। मैं आपको बता रहा हूँ कि टेढ़ी लकीर, दिल की दुनिया, मच लाइक टेढ़ी लकीर लकीर, तो ये आपको ये वर्क याद रखने हैं, ठीक है। तो <clears throat> जो ये दिल की दुनिया है, it is a autobiographical in nature as Chughtai drew heavily her from her own childhood in <clears throat> यहाँ पर बदायूं होगा, उत्तर प्रदेश। तो जो बचपन उनका बीता था बदायूं में, उसके बारे में इन्होंने जो है दिल की दुनिया वाले इस वर्क में लिखा हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, in the early nineteen seventies Chughtai wrote two novels. तो 1970 के टाइम इन्होंने दो नोवेल लिखी थी। एक का नाम था अजीब आदमी, अ वेरी स्ट्रेंज मैन, दूसरे का नाम था जंगली कबूतर, वाइल्ड पिजन्स, ठीक है। ये दो जो है नोवेल्स इन्होंने लिखे थे अर्ली नाइनटीन सेवेंटीज़ के बीच टाइम पे। आगे देखिए इसमें जंगली कबूतर which was first publish in 1970, Ajeeb Aadmi similarly narrate the life of Dharamdev, popular leading man in Bollywood. तो बॉलीवुड के एक व्यक्ति थे धर्मदेव, उनके बारे में जो है, जो जैसे वो थे उनकी पर्सनालिटी थी, उसी से रिलेटेड जो इन्होंने लिखा था ये वर्क अजीब आदमी, ठीक है, उनसे प्रेरित होकर आप ये समझ लीजिए। तो जंगली कबूतर को याद रखिएगा, 1970, 70 साल में व्यक्ति जंगली कबूतर हो जाता है, ऐसे करके आप याद रखना। Chughtai was diagnose with Alzheimer disease in the late nineteen eighties. उसके बाद अल्जाइमा जो बीमारी है उस आ, वो डायग्नोस हुई थी इनकी नाइनटीन एटीज़ में, and she died her house in Mumbai 24 October 1991, और 24 अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यानवे में जो है इनकी डेथ हो गई थी, ठीक है। Tedhi Lakeer which has come to be regarded as Chughtai's magnum opus, और टेढ़ी लकीर इंपॉर्टेंट बन जाता है, 1943 में पब्लिश हुआ था, मैंने अभी आपको ऊपर बताया था। तो ये जो है इसे मैग्नम ओपस कहा जाता है इनका, ठीक है। Is now considered to be one of the most significant work of Urdu literature. Urdu literature में इसको बहुत ही महत्वपूर्ण वर्क माना जाता है, ठीक है।
Chughtai was liberal Muslim, ये एक लिबरल मुस्लिम थी। इनकी डॉटर, इनका नेफ्यू, इनकी नीस जो है उन्होंने हिंदू जो धर्म के लोग हैं उनसे शादी की थी, ठीक है, तो इसलिए इनको लिबरल भी कहा जाता है। तो आज की वीडियो में ISMAT CHUGHTAI के बारे में इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, उसमें हम पढ़ेंगे कल्लू की कहानी और आपको उसमें कैरेक्टर्स के बारे में बताएंगे, जिससे कि आपका जो आंसर हैं उनको फाइंड आउट करने में आप बड़ी आसानी होगी। और आज की वीडियो में इतना ही। Thank you so much for watching this video.